देखिए, जिस ऑर्डर को लेकर और चर्चाएं हो रही है पूरे Rajasthan में, एक बात तय कर लेनी चाहिए कि किसी भी कीमत पर इस तरह के ऑर्डर Rajasthan की सरकार नहीं मानती। एक डीजी ने ऑर्डर निकाल दिया कि अब Rajasthan में जब भी कार्रवाई होगी तो इस तरह के जो अधिकारी होंगे उनका नाम वगैरह हम हाईलाइट नहीं करेंगे, उनकी फोटो नहीं आएगी, वो सब कुछ नहीं होगा। तो Rajasthan में तो एंटी करप्शन ब्यूरो ने सबसे अच्छी कार्रवाई की है। खुद मुख्यमंत्री के अंडर में ये डिपार्टमेंट है और आप खुद जानते हो Rajasthan में सबसे ज्यादा भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई Rajasthan की कांग्रेस की सरकार ने की है। और यही कारण है कि Rajasthan नंबर वन पर है कार्रवाई करने में। आईएएस, आईपीएस ऑफिसर, बड़े-बड़े अधिकारियों को हमने गिरफ्तार किया है। टू डबल जीरो सिक्स फोर हमने टोल फ्री नंबर जारी किया है और तय किया है कि जनता हमसे भागीदार बनकर भ्रष्टाचारियों को पकड़वा रही है। तो Rajasthan की सरकार या मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी, आपको लगता है इस तरह के ऑर्डर मानेंगे? मेरी, मैं ये मानता हूं कि अशोक गहलोत जी की नॉलेज में ये ऑर्डर होगा नहीं और डीजी ने यदि ऑर्डर आते ही पहले ही दिन निकाला है तो मैं तो खुद इस ऑर्डर से सहमत नहीं हूं। तो लोग कोई ये इस तरह के भ्रष्टाचार को किसी भी कीमत पर, राजीव गांधी जी हमारे नेता थे, वो एंटी डिफेक्शन बिल लेकर आए, एमएलए की तोड़फोड़ होती थी, सरकारें गिर जाती थी, फिर ये तय हुआ कि दो तिहाई बहुमत के बाद ही हो। तो जिस कांग्रेस ने देश में भ्रष्टाचार को खत्म किया, भ्रष्टाचार को खत्म करने की मुहिम शुरू की, वो कांग्रेस पार्टी, उस कांग्रेस पार्टी का नेता राहुल गांधी या मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कोई भी इस तरह के ऑर्डर के पक्ष में नहीं है। और मेरा ये मानना है वक्त आ गया, सबसे बड़ी लोकसभा और विधानसभा है, कोई भी अधिकारी, मेरा खुद का ये मानना है कि बिना सरकार की राय के जल्दीबाजी में इस तरह के ऑर्डर जारी नहीं करने चाहिए। मैं खुद ये मानता हूं कि डिपार्टमेंट सीएम का है, मेरी सीएम से कोई बात नहीं हुई, लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि ये ऑर्डर चलने वाला नहीं है किसी भी कीमत पर। डीजी के इस तरह के ऑर्डर कोई सरकार, कोई एमएलए, कोई मिनिस्टर, कोई चीफ मिनिस्टर बाउंड नहीं उस ऑर्डर से। हमारे ऑर्डर से डीजी, आईएएस, आईपीएस बाउंड होते हैं। जो order home minister, chief minister है, होम मिनिस्टर का जो ऑर्डर होता है वो मान्य होता है। तो Rajasthan में इस तरह की कोई जगह हम नहीं देंगे जिससे भ्रष्टाचारियों के हौसले बुलंद हो। भ्रष्टाचार खत्म करना हमारी जिम्मेदारी, उसको लेकर सरकार और सख्त होगी और हम अभी नंबर वन पर है, आगे भी भ्रष्टाचार को खत्म करने में नंबर वन पर रहेंगे। हमारा रास्ता ये नहीं है जैसे बीजेपी वालों ने विजय माल्या, मेहुल चौकसी, नीरव मोदी को स्पेस देके बाहर निकाल दिया। हम भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई करते हैं, वो कार्रवाई हम करते रहेंगे और वो कार्रवाई लगातार जारी रहेगी।